तो नेहा जी, इन सभी Service Model को एक्सप्लेन करने के लिए अब अगर हम लोग बात करें माइक्रोसॉफ्ट हो गया या फिर अमेज़न हो गया या फिर गूगल जो है, जो कि हम लोगों को क्लाउड से रिलेटेड सर्विसेज ऑफर कर रहे हैं, उन सभी सर्विसेज को आज के टाइम पर क्लाउड प्रोवाइडर जो है करीब हमें मोर देन 200 सर्विसेज ऑफर कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
चाहे वो अमेज़न है, थोड़ा बहुत कम या ज्यादा हो सकता है कि अराउंड 200 सर्विसेज ऑफर कर रहे हैं, चाहे वो अमेज़न है या फिर माइक्रोसॉफ्ट है या फिर गूगल है। अब उन्हीं 200 क्लाउड सर्विसेज को इन कुछ कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, जैसे कि network, storage, server, virtualization, operating system, middleware application.
हाँ जी सर।
Middleware application होती है जैसे कि अगर आपको किसी भी पीडीएफ फाइल में काम करना है तो आपको एडोब रीडर की जरूरत होती है। MS, MS Word of MS Word, Excel, PowerPoint में काम करना है तो एमएस ऑफिस एप्लीकेशन की जरूरत होती है।
हम्म।
समझ गए ना?
हाँ जी। तो सर ये जो लेयर मॉडल्स है ये अ, सारी सर्विसेज के लिए है सेम चीज?
दैट हाँ जी, सभी सर्विसेज के लिए।
ओके।
देखो नेटवर्क टैब, अगर हम लोग नेटवर्क की बात करें, नेटवर्क, नेटवर्क लेयर के अंदर अमेज़न का या माइक्रोसॉफ्ट का जो फिजिकल इंफ्रा है ना, उन्हें जो आपस में कनेक्ट किए हुए, जो वहां पर फायरवॉल वगैरह यूज किए गए हैं, राउटर, स्विचेस, गेटवे के साथ साथ फाइबर चैनल वगैरह है, जो कि उन सभी फिजिकल इंफ्रा को इंटरकनेक्ट कर रहा है आपस में।
हम्म। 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 हम्म।
वहां पर जो स्टोरेज है जो उन्हें इंटरकनेक्ट कर रहा है, यानी कि माइक्रोसॉफ्ट का जो फिजिकल इंफ्रा है उन्हें जो इंटरकनेक्ट कर रहा है, चाहे वो राउटर है, स्विचेस है, गेटवे है, फायरवॉल है, चाहे वो फाइबर चैनल है, चाहे वो कॉपर चैनल है, सभी को आपस में कनेक्ट करता है network layer.
ओके। ओके। हम्म। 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 Right sir.
Storage, जहां पर किसी भी क्लाइंट का डेटा स्टोर होता है जाकर।
हम्म। ठीक है सर। तो सर ये सारी चीजें माइक्रोसॉफ्ट अजूर के वहां पे हो रही हैं बेसिकली?
सर्वर, बिल्कुल बिल्कुल, ये एज, अभी मैं माइक्रोसॉफ्ट का फिजिकल इंफ्रा आपको बता रहा हूं।
फिजिकल राइट।
इसके बाद सर्वर्स, जो वहां पर सर्वर्स हैं, जिन सर्वर्स पर हम लोग वर्चुअलाइजेशन टेक्नोलॉजी के द्वारा वर्चुअल मशीन क्रिएट करते हैं या इंस्टेंस क्रिएट करते हैं, उन फिजिकल सर्वर्स की बात हो रही है यहाँ पर।
ठीक है। हम्म। हम्म। ठीक है सर।
अब उस नेटवर्क को, उस स्टोरेज को, उस, उन फिजिकल सर्वर्स को वर्चुअलाइजेशन टेक्नोलॉजी के द्वारा हम लोग अपने परमाइसिस में एक्सेस करते हैं वाया इंटरनेट और Public आईपी।
राइट।
देन जो हम लोग वर्चुअलाइजेशन टेक्नोलॉजी के द्वारा उन फिजिकल सर्वर्स पर जो हम लोग वर्चुअल मशीन क्रिएट करते हैं, उन वर्चुअल मशीन पर हमें विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना है या लाइनक्स करना है, उबंटू करना है, फेडोरा करना है, सेंटोएस करना है, मैक आईओएस करना है, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या-क्या इंस्टॉल करते हैं वो सारे ओएस लेयर के अंदर आता है।
हम्म। हम्म। ओके।
मिडिलवेयर एप्लीकेशन, किसी भी एप्लीकेशन को आपको रन करना है, आपको कोई भी मूवी प्ले करनी है तो वीएलसी मीडिया प्लेयर की जरूरत होगी, आपको पीडीएफ फाइल रीड करनी है तो आपको एडोब रीडर की जरूरत होगी, आपको किसी भी डेटा को कंप्रेस करना है या रार में कन्वर्ट करना है तो विन रार की जरूरत होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
That is middleware applications.
hmm. Right sir.
Run time maintenance करना है, रन टाइम बैकअप करना है, फेल ओवर करना है, तो ये आता है आपका रन टाइम के अंदर।
हम्म। ठीक है। हम्म।
Then data protection, data backup, वो सारा इसी के अंदर आएगा।
हम्म।
और एप्लीकेशन, अगर आप कोई, आपकी कोई स्पेसिफिक डिमांड है कि भाई मुझे इस टाइप की एप्लीकेशन की भी जरूरत है, तो आप हमें अपनी रिक्वायरमेंट बताइए कि भाई मुझे अपने क्लाइंट को मुझे इस टाइप की एप्लीकेशन प्रोवाइड करनी है, तो मेरे पास में जो डेवलपर टीम बैठी हुई है वो आपकी स्पेसिफिकेशंस के अकॉर्डिंग एप्लीकेशन डेवलप करेगा और आपको वो प्रोवाइड करेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये डेवलपर टीम के लिए है।
हम्म। राइट।
अब इन्हीं सर्विसेज में से आपको कहां तक सर्विसेज की जरूरत है, जस्ट आप मान लीजिए आप आउटिंग के लिए जाना चाहते हैं और आपको फोर व्हीलर की जरूरत है।
हम्म। ओके। हम्म। हम्म।
सबसे पहले अगर हम लोग बात करें इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस, यानी कि IaaS, infrastructure as a service के अंदर क्या होता है कि आपको केवल इंफ्रा प्रोवाइड कर दिया जाता है, इंफ्रा प्रोवाइड कर दिया जाता है, क्रिएट आप खुद करोगे, मेंटेनेंस आप खुद करोगे, बैकअप आप खुद करोगे, सारी चीजें आप खुद करोगे, केवल आपको इंफ्रा दे दिया।
हम्म। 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 ठीक है सर।
जैसे कि अगर मैं आपको यहीं पर बताऊं,
हम्म।
इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस के अंदर माइक्रोसॉफ्ट, अमेजोन आपको अपना फिजिकल इंफ्रा प्रोवाइड करता है, यानी कि नेटवर्क प्रोवाइड करता है, स्टोरेज प्रोवाइड करता है, सर्वर्स प्रोवाइड करता है, और इन सर्वर्स को, इन स्टोरेज को, इस नेटवर्क को वर्चुअलाइजेशन टेक्नोलॉजी के द्वारा आप अपने परमाइसिस में एक्सेस करते हो।
हम्म। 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 हम्म।
राइट।
उस एज्यूर पोर्टल के द्वारा या एडब्ल्यूएस पोर्टल के द्वारा। उन सभी उसके पूरे फिजिकल इंफ्रा को आप अपने परमाइसिस में एक्सेस करते हो।
हम्म।
फिर आप ऑपरेटिंग सिस्टम खुद इंस्टॉल करोगे उन वर्चुअल मशीन पर, मिडिलवेयर एप्लीकेशन आप खुद करोगे, run time maintenance data backup आप खुद करोगे, डेटा मेंटेनेंस आप खुद करोगे, एप्लीकेशन डेवलप आप खुद करोगे।
हम्म। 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 राइट।
केवल अमेज़न हो गया या माइक्रोसॉफ्ट हो गया, केवल आपको इंफ्रा प्रोवाइड कर देगा, क्रिएट करना, मैनेज और कंट्रोल करना वो आप खुद देखोगे।
ठीक है सर।
इसके बाद अगर हम लोग बात करें प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस, देखिए प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस जो होती है वो ऑलरेडी इंक्लूड होती है।
हम्म। हम्म। ओके।
अब आप चाहते हैं कि भाई ऑपरेटिंग सिस्टम भी जो वर्चुअलाइजेशन है, जो जो वर्चुअल मशीन है उसमें ऑपरेटिंग सिस्टम भी अमेज़न या माइक्रोसॉफ्ट के बंदे ही मुझे प्रोवाइड करके दे, मिडिलवेयर एप्लीकेशन भी वही इंस्टॉल करके दे, रन टाइम मेंटेनेंस भी वही खुद देखे।
हम्म। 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 हम्म।
मैं तो केवल अपना काम करूंगा और जिस डेटा में मैं काम करूंगा टाइम टू टाइम मैं खुद बैकअप क्रिएट कर लूंगा, एप्लीकेशन डेवलप मैं खुद कर लूंगा।
ओके।
यानी कि ये दो लेयर मैं खुद करूंगा, डेटा बैकअप मैं खुद करूंगा, एप्लीकेशन डेवलप मैं खुद करूंगा, लेकिन run time maintenance, middleware application, operating system, virtualization, server, storage, network वो खुद क्लाउड देखे
हम्म। हम्म।
या माइक्रोसॉफ्ट या अमेज़न खुद देखे। लेकिन अगर आप चाहते हो कि भाई मैं तो कुछ करना ही नहीं चाहता हूं, मैं तो केवल उन सर्विसेज को एक्सेस करके काम करना चाहता हूं,
ठीक है। हम्म। हम्म। हम्म।
सब कुछ सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस के अंदर इंक्लूड होता है।
ओके।
तो सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस के अंदर आपको कुछ करने की जरूरत नहीं होती है, आपको केवल एक्सेस करनी है सर्विसेज, बाकी सब कुछ हमारा क्लाउड प्रोवाइडर देखेगा।
हम्म।
Network, physical network, storage, server, virtualization, OS, middleware application, run time maintenance, data protection, data backup, application develop developer, वो सब कुछ वही देखेगा। हमें तो केवल उन सर्विसेज को टाइम टू टाइम एक्सेस करना है और काम करना है, बाकी सब कुछ वही देखे। बस इतना ध्यान रखना नेहा जी, जितने ज्यादा आप सर्विसेज लेते जाओगे उतना ही आपकी बिलिंग बढ़ती जाएगी।
हम्म। बढ़ती रहेगी।
ये सेम उसी तरह जैसे कि मैंने अभी आपको एक फोर व्हीलर का एग्जांपल दिया था
समझ गए। हम्म। हम्म, समझ गई सर।
कि भाई अगर आपको केवल फोर व्हीलर चाहिए तो आपको टेन थाउजेंड पे करने हैं फाइव डेज के लिए। अगर आपको फोर व्हीलर विद ड्राइवर चाहिए तो आपको फिफ्टीन थाउजेंड पे करना है।
हम्म।
राइट सर, वही कि जितनी जो सर्विसेज लेंगे उस हिसाब से वी विल पे।
बिल, बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल करेक्ट। क्लियर हुआ इतना?
बिल्कुल बिल्कुल हुआ सर।
चलिए अब जरा डिप्लॉयमेंट मॉडल ऑफ क्लाउड और types of cloud की बात करें।
ओके।
देखिए नेहा जी, क्लाउड जो है वो दो टाइप का होता है, सॉरी तीन टाइप का।
हम्म।
एक होता है public cloud, private cloud, private cloud जिसे हम लोग एंटरप्राइज क्लाउड के नाम से भी जानते हैं, और थर्ड होता है Hybrid Cloud.
हम्म। ओके।
देखिए जो Hybrid Cloud होता है वो Public और प्राइवेट क्लाउड का कॉम्बिनेशन होता है।
ओके। ओके।
अब तीनों में डिफरेंस क्या है थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करते हैं। देखिए जो Public Cloud होता है ये एक ऐसा क्लाउड होता है जिसे कोई भी बंदा, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अपने लिए यूज कर सकता है।
हम्म। हम्म।
Public Cloud एक ऐसा क्लाउड होता है जो सभी के लिए ओपनली अवेलेबल होता है।
ओके। हम्म।
कोई भी बंदा अपना ईमेल आईडी, पासवर्ड, अपना क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड की इंफॉर्मेशन के द्वारा साइन अप करे और Public Cloud के रिसोर्सेज को यूज कर सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कोई भी बंदा, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन।
ओके। हम्म।
जब भी जब भी आप Public Cloud पर साइन अप करते हैं तो वो आपको आपके क्रेडिट कार्ड की को वेरीफाई करने के लिए दो रुपए डिटेक्ट करता है इंडियन रुपी में, और चार या पांच दिन के बाद में वो दो रुपए भी आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाते हैं।
समझ गई सर। हम्म। हम्म। हम्म।
That is public cloud. अब क्या होता है कि नेहा जी, बहुत सारे बंदे, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन ऐसा मानती है कि भाई Public Cloud है, कोई भी बंदा उसको साइन अप कर सकता है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन साइन अप कर सकती है, तो हमारा डेटा Public Cloud पर सिक्योर नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
हो सकता है कि Public Cloud जो है हमारे इंपॉर्टेंट डेटा को, पर्सनल डेटा को किसी अनदर के साथ में शेयर कर दे।
हम्म। हम्म।
ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, Public Cloud एक ऐसा क्लाउड है जिसपे कोई भी बंदा साइन अप कर सकता है, लेकिन डेटा सिक्योरिटी के मामले में ये कभी भी कंप्रोमाइज नहीं करता है।
नहीं करेंगे, बिल्कुल।
जो आपका डेटा है वो एज इट इज आपका सिक्योर है, 99.999% की सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है कोई भी Public Cloud आपके डेटा पर।
हम्म।
और जितने भी मार्केट में एडब्ल्यूएस हो गया, एज्यूर हो गया, गूगल क्लाउड हो गया, ये सभी Public Cloud ही है कि कोई भी बंदा, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अपनी इंफॉर्मेशन फिल करके इसको साइन अप कर सकता है और अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ये रिसोर्सेज यूज कर सकता है, ऑपरेट कर सकता है, और उसी हिसाब से आपको बिल पे करना होता है।
ठीक। हम्म। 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 ठीक है सर।
देसराज, नेक्स्ट आता है प्राइवेट क्लाउड।
हम्म।
तो मैं अभी आपको बता रहा था कि बहुत सारे बंदे, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन ऐसा मानती है कि भाई Public Cloud जो है वो हमारे डेटा के लिए सिक्योर नहीं है, वहां पर सिक्योरिटी थ्रेट्स हो सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ऐसी कंपनी जो है वो अपने परमाइसिस में ही खुद का ही प्राइवेट क्लाउड तैयार करते हैं कि भाई मैं किसी दूसरे बंदे पे विश्वास नहीं करूंगा, मैं अपना डेटा किसी दूसरे के घर में नहीं रखूंगा ले जाकर, मैं तो खुद का ही प्राइवेट क्लाउड तैयार करूंगा अपने परमाइसिस में, और जितने भी मेरे ब्रांच ऑफिसेज है, जितने मेरे क्लाइंट्स हैं, उनको मैं खुद ही सर्विसेज ऑफर करूंगा।
हम्म। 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 Okay.
That is private cloud. और आईबीएम जो है इसका बेस्ट एग्जांपल है। आईबीएम ने खुद का, खुद के क्लाइंट के लिए, खुद के ब्रांच ऑफिसेज के लिए क्लाउड तैयार किया हुआ है।
हम्म। ओके।
क्लियर है इतना?
हाँ, तो सर फिर वो आईबीएम का तो फिर कोई और यूज ही नहीं कर सकता होगा, वो खुद ही अपना।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, वो खुद का उसका पर्सनल है,
तो उसके लिए सर खुद का क्लाउड करने के तो आपको खुद का इंफ्रा सब कुछ खुद ही करना होगा।
बिल्कुल सब कुछ खुद ही करना है उसमें तो।
तो फिर सर क्लाउड का क्या फायदा हुआ फिर? वो तो सेम चीज पड़ गई कि आप ही का इंफ्रा है आईटी।
नहीं नहीं, देखो वही चीज है, उनके क्लाइंट के लिए तो वो क्लाउड हो गया ना
हम्म।
उनकी।
अच्छा, मतलब आईबीएम सपोज जो कंपनी है वो अजूर या उनका ना लेके अपना खुद का ही बना के क्लाइंट्स को अपना क्लाउड बेचते होंगे फिर।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, नॉर्मल मिक्स करके, मिक्स करके।
ऐसा ऐसा। ओके। समझ।
नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें Hybrid Cloud, देखिए Hybrid Cloud जो होता है ये Public और प्राइवेट क्लाउड का कॉम्बिनेशन होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे कि मान लीजिए नेहा जी, आपने अपना पर्सनल क्लाउड तैयार किया हुआ है और आप अपने क्लाइंट को सर्विसेज ऑफर कर रहे हैं, अपने ब्रांच ऑफिसेज को सर्विस ऑफर कर रहे हैं, लेकिन मैं Public Cloud यूज कर रहा हूं, चाहे वो एडब्ल्यूएस हो गया या एज्यूर हो गया या गूगल क्लाउड हो गया।
हम्म। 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 हम्म।
अब मेरी कंपनी ने आपकी कंपनी के साथ में एक कॉन्ट्रैक्ट किया, ठीक है।
हम्म।
अब कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद में मुझे आपके परमाइसिस से, आपके क्लाउड से कुछ डेटा अपने परमाइसिस में एक्सेस करना है, या मेरे पर, मेरे Public Cloud का जो डेटा है वो आप एक्सेस करना चाहते हैं अपने प्राइवेट क्लाउड के अंदर, जहां पर भी Public Cloud और प्राइवेट क्लाउड एक साथ मिलके काम करते हैं,
हम्म। हम्म। ओके।
वो कहलाता है आपका Hybrid Cloud.
अब
तो ये तीन टाइप के क्लाउड आज के टाइम पर मार्केट में अवेलेबल है, Public Cloud, private cloud and hybrid cloud.
ठीक है सर। हम्म।
यहां तक कोई डाउट है नेहा जी?
नहीं सर, अभी कोई डाउट नहीं।
चलो नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, आप फ्री टीयर अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं एज्योर पोर्टल पर।
हम्म। हम्म।
नेहा जी अभी आपके पास में लैपटॉप वगैरह है?
अ, सर है, लेकिन फिर वो बार बार कहीं कनेक्शन की प्रॉब्लम नहीं आया, इसलिए मैंने उसको बंद करके रख दिया अभी। बट आप कहें तो मैं ऑन करके ट्राई करती हूँ।
ओके, हाँ उसको आप उसको ऑन कीजिए और जो स्टेप मैं आपको बताता जाऊंगा वो आप उस पे करते जाइएगा।
हम्म, ओके सर, एक सेकेंड रुकिए, मैं एक सेकेंड आप सर होल्ड करेंगे प्लीज।
हाँ जी जी बिल्कुल।